उच्च वर्ग की प्रिय अंग्रेजी हिंदी जन की बोली है। वर्ग भेद को ख़त्म करेगी हिंदी वह हमजोली है। सागर में मिलती धाराएं हिंदी सबकी संगम है। शब्द नाद लिपि से भी आगे एक भरोसा अनुपम है। गंगा कावेरी की धारा साथ मिलाती हिंदी है। पूरब पश्चिम कमल पंखुड़ी सेतु बनाती हिंदी है। वर्ग भेद अर्थात ऊंच नीच का भाव, हमजोली अर्थात सहेली, अनुपम अर्थात बेजोड़, नाद अर्थात ध्वनि, कावेरी नदी का नाम है, कमल पंखुड़ी सेतु अर्थात कमल की पंखुड़ियों का पुल। उच्च वर्ग की प्रिय अंग्रेजी हिंदी जन की बोली है। वर्ग भेद को ख़त्म करेगी हिंदी वह हमजोली है। कवि कहते हैं कि उच्च वर्ग के लोग जो हैं वो अंग्रेज़ी भाषा बोलते हैं, जबकि मध्यम और निम्न वर्ग के लोग हिंदी बोलते हैं। बच्चों, हिंदी साधारण जन की बोली है। कवि कहते हैं कि हिंदी एक सखी सहेली की तरह है जो एक दिन ऊंच नीच के भाव को ख़त्म कर देगी। बच्चों, भाषा ही एक दूसरे की पहचान कराने और उस पहचान को बढ़ाने का माध्यम है। अगर हम विदेश में यात्रा के लिए जाते हैं तो वहाँ अंग्रेज़ी भाषा का ही ज़्यादा इस्तेमाल होता है। बच्चों, हिंदी भारत के साधारण लोगों की भाषा है और हमारे देश भारत में साधारण लोगों की ही संख्या अधिक है। इसलिए ये ऊंच नीच के भाव को समाप्त कर सबको एक दूसरे के निकट लाती है। सागर में मिलती धाराएं हिंदी सबकी संगम है। शब्द नाद लिपि से भी आगे एक भरोसा अनुपम है। कवि कहते हैं कि सागर में जिस तरह धाराएं मिलती हैं, उसी तरह हिंदी भी सबकी संगम है। जिस प्रकार सभी नदियां सागर में मिल जाती हैं, उसी तरह हिंदी भी सब लोगों को परस्पर मिलाती है। हिंदी में सब बोलियां आकर मिलती हैं। इसलिए बच्चों, हिंदी एक विशाल भाषा है। विदेशी, आंचलिक, उर्दू, फारसी आदि भाषाओं के शब्द भी हमें हिंदी में मिलते हैं। ये एक बहुत अच्छा संगम है। बच्चों, क्या आप जानते हैं हिंदी भाषा ने अन्य भाषाओं के शब्दों को ग्रहण करने में कभी संकोच नहीं किया। जब जहाँ आवश्यकता हुई, हिंदी भाषा में नए शब्द शामिल होकर हिंदी के अपने हो गए और हिंदी की समृद्धि बढ़ती गई।
गंगा कावेरी की धारा साथ मिलाती हिंदी है, पूरब पश्चिम कमल पंखुड़ी सेतु बनाती हिंदी है। बच्चों, गंगा उत्तर से बहती है और कावेरी दक्षिण से। उत्तर से दक्षिण तक बसने वाले लोग हिंदी बोलते हैं। ये पूरब और पश्चिम को मिलाने के लिए कमल की पंखुड़ियों का कोमल पुल भी तैयार करती है। आइए बच्चों, अब हम जानते हैं कि हिंदी कमल की पंखुड़ियों का कोमल पुल कैसे तैयार करती है। यहाँ देखिए बच्चों, मध्य प्रदेश से हिमाचल प्रदेश तक हिंदी बोली जाती है। उत्तर प्रदेश में भी हिंदी कही जाती है, उत्तराखंड में भी हिंदी कही जाती है, बिहार में भी हिंदी कही जाती है और झारखंड में भी हिंदी कही जाती है। यहाँ देखिए, हरियाणा में भी हिंदी कही जाती है और राजस्थान में भी हिंदी कही जाती है। तो आपने देखा यहाँ पे कैसे हिंदी जो है वो कमल की पंखुड़ियों का कोमल पुल तैयार करती है।
इस प्रकार गिरिजा कुमार माथुर जी इन पंक्तियों के माध्यम से यह बताना चाहते हैं कि हिंदी भाषा अलग अलग राज्यों में रहने वाले सभी भारतीयों को परस्पर मिलाने का कार्य करती है। भाषा सरल और सहज है। पूरब पश्चिम में प वर्ण की आवृत्ति से अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। धन्यवाद विद्यार्थियों, मुझे उम्मीद है कि आपको यह कविता समझ आई होगी। इस प्रकार गिरिजा कुमार माथुर जी इन पंक्तियों के माध्यम से यह बताना चाहते हैं कि हिंदी भाषा अलग अलग राज्यों में रहने वाले सभी भारतीयों को परस्पर मिलाने का कार्य करती है। भाषा सरल और सहज है। पूरब पश्चिम में प वर्ण की आवृत्ति से अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है। धन्यवाद विद्यार्थियों, मुझे उम्मीद है कि आपको यह कविता समझ आई होगी।